अस्सलामुअलैकुम, मैं zulekha arafat, Zulekha's किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सी chicken pot rice, मज़ेदार सी घर पर एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल बनती है, इनफैक्ट उससे ज़्यादा बेहतर बनेगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की recipe. साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्राऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए, ये बढ़िया सी recipe बनाने के लिए मैंने लिया है आधा किलो चिकन। मैं हमेशा थाई पोर्शन लेती हूँ, आप चाहें तो ब्रेस्ट पोर्शन ले सकते हैं। चर्बी निकाल लीजिए, छोटे-छोटे पीस कर लीजिए और छन्नी के ऊपर 10-15 मिनट के लिए जब आप धो लें उसके बाद छन्नी के ऊपर रख दीजिएगा 15 मिनट के लिए। जब अच्छा एकदम नितर जाए और, अ, पैट ड्राई टाइप हो जाए तो एक प्याले में डाल दीजिए। उसके बाद थोड़े सॉसेस डाल देते हैं। एक छोटा चाय का चम्मच सोया सॉस डाल दीजिए, एक छोटा चाय का चम्मच ग्रीन चिली सॉस, आधा छोटा चाय का चम्मच घर पर पीसा हुआ काली मिर्चों का पाउडर, 1/4 छोटे चाय का चम्मच सिरका, एक छोटा चाय का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दीजिए, एक अंडा फोड़ कर डाल दीजिए और 2 टेबलस्पून भरकर कॉर्नफ्लावर यानी कि कॉर्नस्टार्च डालकर बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। हमने नमक तो डाला ही नहीं, लेकिन पहले मिक्स करने के बाद हल्का सा चख लीजिएगा क्योंकि सारे सॉसेस में नमक होता है तो ओवर नमक ना हो जाए ना। अब मैंने हल्का चख लिया, हल्का सा कम लग रहा है तो यहाँ अब मैं नमक एडजस्ट कर रही हूँ अपने हिसाब से। आप अपने स्वाद अनुसार डालिएगा। बहुत अच्छे से मिक्स करके इसे ढक कर फ्रिज में आधे घंटे के लिए मैरिनेट होने रहने दीजिए या तब तक मैरिनेट कीजिए जब तक आपके पास समय हो। 2 कप बासमती चावल है, 2-3 पानी से धो के आधे घंटे पहले मैंने भिगाने रख दिया था। अब साइड पर पानी रख दीजिए बॉईल करने के लिए। इसमें नमक स्वाद अनुसार डाल दीजिए, थोड़ा ज़्यादा ही डालिएगा। और 2 मैंने यहाँ ये डाले स्टार एनिस, बादियाँ जिसे कहते हैं, और इसमें उबाल आ जाने दीजिए। जैसे हम बिरयानी के चावलों को कैसे बॉईल करते हैं, थोड़ा नमक ज़्यादा डाल के सो that नमक चढ़े ना ज़्यादा, इसके लिए डाला गया था। अब बॉईल आ जाए तो ये सारे जो हमारे चावल है बासमती भीगे हुए, इनको डाल दीजिए नितार कर और इन्हें अच्छे से बॉईल कीजिए। तब तक बॉईल कीजिए जब तक हल्की सी एक कणी बस रहनी चाहिए, जैसे हम बासमती के लिए च-, बिरयानी के लिए करते हैं ना, बस वैसी ही एक कणी रह गई तो इसे छान कर नितार कर इसे छन्नी के ऊपर साइड पर रख दीजिए ऐसे। 1 घंटा हो चुका है मैरिनेट करके चिकन को, तो तेल गरम करने रख दीजिए। अच्छा गरम हो जाए तो मीडियम आंच करके बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर चिकन के पीसेस डालते जाएं, वेल कोट करते जाइएगा। हमारे जो, जो भी मसाला हमने बनाया है मैरिनेशन का, उसमें अच्छे से उलट-पलट करके फिर इसमें डालिएगा हमारे तेल के अंदर। अच्छा, बहुत ज़्यादा मत डाल दीजिए, बैचेस में फ्राई कीजिएगा और फ्यू एट ए टाइम डालें। आप देख सकते हैं मैं थोड़े-थोड़े डाल रही हूँ। और चूल्हा मीडियम पर रहने दीजिए और इसे तकरीबन 1 से 1.5 मिनट तक इसी तरीके से पकने दीजिए। जब 1-1.5 मिनट हो जाए तो पलट दीजिए और उलट-पलट करते हुए सात आठ मिनट तक पका लीजिए मीडियम आंच पर। सात आठ मिनट में तो आराम से क्रिस्पी भी हो जाएंगे और जो अंदर से कच्चापन है यानी कि पूरी तरीके से हमारी चिकन गल जाएगी। बहुत ज़्यादा बड़े पीसेस तो है नहीं, तो मैंने तकरीबन सात मिनट तक उलट-पलट करते हुए पका लिया और इन्हें निकाल लिया। इसी तरीके से बैचेस के अंदर फ्राई कर लीजिए। मैं दो बैचेस में फ्राई कर रही हूँ। चलिए बैचेस के अंदर मैंने फ्राई कर लिया है, इसे साइड पर रख देती हूँ और आप देख सकते हैं सारी प्रिपरेशन हो चुकी है। मैं ये सारी सब्जियां ना जैसे जैसे डालती जाऊंगी ना, मैं आपको बताती जाऊंगी सारी चीज़ें, ठीक है ना। अब मैं आपको एक चिकन का पीस तो दिखाना भूल गई, मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बढ़िया सा गल चुका है, क्रिस्पी भी और बढ़िया सा लजीज लग रहा है। ज़्यादा कुछ डाला नहीं तब भी बड़ा टेस्टी लग रहा है। तो चलिए आगे की रेसिपी बनाते हैं। कढ़ाई के अंदर चार पाँच टेबलस्पून जितना मक्खन यानी कि बटर डाल दीजिए। आप वही कढ़ाई ले सकते हैं या पतीली ले सकते हैं जिसमें आपने बॉईल किया था। इसमें दो बादियान डाल दीजिए और अच्छा मेल्ट हो जाए मस्का यानी कि मक्खन, तो इसमें डाल दीजिए जो चावल हमने बॉईल करके रखे थे वो डालकर इसे एक बार चला लीजिए। और जब चला लें तो एक पानी का छींटा मार दीजिए, बहुत ज़्यादा पानी मत डालिएगा, थोड़ा सा पानी का छींटा मार दीजिए चारों ओर और इसे ढक कर स्लो आंच पर दम पर पकने दीजिए। तब तक पकाएं जब तक भाप नहीं फूट जाती और ये जो चावल है कम्प्लीटली गल नहीं जाती। ये देखिए बढ़िया सी भाप फूट चुकी है, चावल गल चुके हैं और बहुत ही बढ़िया सी खुशबू भी आ रही है। तो मैंने साइड पर रखकर कढ़ाई चूल्हे पे रख दीजिए। मैं वही कढ़ाई ले रही हूँ जिसमें मैंने फ्राई किया था। अब कढ़ाई के अंदर वही तेल लीजिए जिसमें आपने चिकन फ्राई किया था। दो बड़े चम्मच मैंने डाल दिए। यहाँ दो टेबलस्पून बारीक कटा हुआ लहसुन डाल दीजिए, डेढ़ छोटे चाय का चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक डाल दीजिए, एक हरी मिर्ची को ऐसे साइडवेज मैंने काट दिया और चूल्हा फास्ट पर रखकर बार बार चलाते हुए इसे फ्राई कर लीजिए एक मिनट तक। जब एक मिनट हो जाए तो मैं यहाँ प्याज है ना, दो तीन प्याज थी ऐसी मोटी मोटी काट कर मैंने डाल दी है। स्प्रिंग ऑनियंस की जो प्याज आती है ना वो डाली है। हाँ, इसके साथ साथ यहाँ पर तीन चार जो बेबी कॉर्न थे ना उसे मैंने ऐसे साइडवेज काट कर रखा था, ये डाल देती हूँ। अब सब्जियां आप आपके हिसाब से ले सकते हैं या कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये दोनों चीज़ों को मैं मिक्स करके तकरीबन समझिए ना मीडियम आंच पर एक दो मिनट तक फ्राई कर लेती हूँ। जब दो तीन मिनट हो जाए तो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ ब्रोकली। बारीक नहीं काटिए, थोड़े थोड़े फ्लोरस जैसे दिखते हैं वैसे काटिए, बहुत बड़ी भी नहीं काटिए, बहुत छोटी भी नहीं। अच्छा, इसे डालकर इसे भी एक दो मिनट तक फास्ट आंच पर या मीडियम आंच पर, मैंने मीडियम रखा है, उस पर फ्राई कर लीजिए। बार बार चलाते रहिएगा सो दैट ब्रोकली भी हल्की पक जाए। और तब तक ये जो हमने कॉर्न्स डाले हैं तीन चार मिनट हो जाएंगे इसके पक के। तो चूल्हा कर दीजिए स्लो आंच। अब डाल दीजिए एक छोटा चाय का चम्मच विनेगर, एक छोटा चाय का चम्मच रेड चिली सॉस, एक छोटा चाय का चम्मच ग्रीन चिली सॉस। अगर ग्रीन चिली सॉस ना हो तो रेड का मिज़ान बढ़ा दीजिएगा।
और एक टेबलस्पून मैं यहाँ डाल रही हूँ भरकर Scezwan Chutney, ये घर की बनी हुई है, इसका recipe लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा या फिर आप बाज़ार की भी डाल सकते हैं। मैं यहाँ दो टेबलस्पून सोया सॉस डाल रही हूँ क्योंकि मेरा जो सोया सॉस है ना वो लाइट कलर का है। अब आपका डार्क हो तो आप पहले एक टेबलस्पून डालें, फिर अगर आपको लगे कि कम लग रहा है तब आप उस पर और आधा टेबलस्पून डालें, फिर वापस और आधा टेबलस्पून डालें। तो ऐसा कर करके रुक रुक के आप दो टेबलस्पून डालिएगा, नहीं तो बहुत ओवर ना हो जाए ना। अब यहाँ पर मैं तीनों टाइप की शिमला मिर्ची डाल देती हूँ और चूल्हा कर दीजिए मीडियम आंच और इसमें डाल दीजिए वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, एक छोटा चाय का चम्मच शक्कर। अब इन सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और आधे मिनट तक इसे पका लीजिए। शक्कर भी थोड़ी पिघल जाएगी और ये हल्का सॉसेस के अंदर उबाल आने लगेगा। मुझे थोड़ा सा ये जो सोया सॉस है वो कम लग रहा है तो मैंने थोड़ा बढ़ाया है। अब ये टोटली आपके ऊपर है। मैंने एक टेबलस्पून और डाला है। मिक्स कर लीजिए, ऑप्शनल है वो, हाँ। अब मिक्स करने के बाद हल्का इसमें उबाल आ जाए तो यहाँ पर एक प्याले के अंदर मैंने डेढ़ कप पानी डाला है, दो टेबलस्पून कॉर्नस्टार्च यानी कि कॉर्नफ्लावर डालकर मिक्स कर लीजिए। अच्छा मिक्स हो जाए तो ये जो हमारी सब्जियां जो पक रही हैं सॉसेस के साथ इसमें डाल दीजिए, बढ़िया सा मिक्स कर लीजिए। अब उसे पकने दीजिए मीडियम आंच पर। मैंने मीडियम आंच कर लिया। चुटकी भर नमक या नमक स्वाद अनुसार डाल दीजिएगा आप और इसे अच्छा उबाल आ जाने दीजिए। अब जब उबाल आ जाए तो आप चख लीजिए क्या कम क्या ज़्यादा आपको लग रहा है। मुझे थोड़ा सा नमक कम लगा तो मैंने यहाँ नमक एडजस्ट किया और चला लिया। अब थोड़ा सा हल्का सा बैलेंस कम लग रहा है मैंने चखा तो, तो यहाँ थोड़ी सी शक्कर मैंने डाल दी बैलेंस के लिए और थोड़ा सा सोया सॉस और मैंने डाला है, वो मैं मेरे हिसाब से डाल रही हूँ, मुझे कितना चाहिए खटास और वो जो सोया सॉस का जो टच है और जो बैलेंस है वो अब ये सारा ऑप्शनल है, आप आपके हिसाब से डाल सकते हैं। अब इसमें अच्छा खासा उबाल आ चुका है तो चिकन जो हमने फ्राई करके रखी है वो सारी डाल दीजिए। मैंने है ना थोड़ी सी शिमला मिर्च साइड पर रख दी थी तो वो भी मैं थोड़ी डाल देती हूँ। मुझे हमेशा ना थोड़ी कच्ची कच्ची अच्छी लगती है, तो थोड़ी कलर वाइब्रेंट दिखता है ना gravy में तो अच्छा लगता है, तो मैंने थोड़ी साइड पर रख दी थी। अब इसे मिक्स कर लीजिए और इसमें हल्का अच्छा टॉस हो जाए तो मीडियम आंच पर इसमें उबाल आने दीजिए। थोड़ी सी स्प्रिंग ऑनियंस जो हरी प्याज की पत्ती है वो डाल दीजिएगा ऊपर से। अच्छा खासा उबाल आ जाए तो आप कर दीजिए चूल्हे को बंद और ये बन गई हमारी इसकी पॉट राइस की gravy. यूजुअली pot rice कैसा सर्व किया जाता है पता है? उसका एक पॉट मिलता है, उसके अंदर चावलों को नीचे हल्के कच्चे रख के लगा दिया, उसके ऊपर ये gravy डाल दी, स्लो आंच करके ढककर उसे दम पर धीमी आंच पर चार पाँच या आठ मिनट तक पकने दिया। सब तब तक पकाते हैं उसके जो चावल है पक नहीं जाते और बढ़िया सा खुशबू एक दूसरे की एक में आने लगती है। बट हमारे पास तो वो पॉट होता नहीं है। आप चाहे तो आपके पास मिट्टी का पॉट है तो आप ऐसा कर सकते हो। इसी के लिए आपने देखा मैंने अलग से चावलों को फ्राई किया है बटर के अंदर, बट अब अपने पास तो है नहीं वैसा, तो मैंने क्या किया, मैंने दोनों को पका लिया, gravy और चावल को भी आपने देखा अलग से पूरी तरीके से पका लिया। और जो मेरे पास पॉट थी, जो नॉर्मल सर्विंग डिश है, उसके अंदर मैंने पहले नीचे चावल बिछा दिए, फिर ये जो चिकन की gravy है ये सारी लगा दी, थोड़ी बढ़िया सी gravy के साथ चिकन लगा लगा के सारी लगा दी और थोड़े से बीच में फिर से मैंने चावल डाल दिए और ये बन गया हमारा बढ़िया सा पॉट राइस। तो मैंने इस तरीके से सर्व किया है। अगर आपके पास प्रॉपर pot rice के लिए पॉट हो तो जैसे मैंने आपको प्रीवियसली कहा वैसा सर्व कर दीजिएगा। थोड़े से स्प्रिंग ऑनियंस भी डाल दीजिए ऊपर से और गर्मा गर्म सर्व कीजिए। जो सॉसेज हैं आप आपके हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, शक्कर भी आप आपके हिसाब से एडजस्ट कीजिए, नमक, शक्कर, सॉसेस, सोया सॉस आपने देखा मैंने दो से तीन टेबलस्पून से ज़्यादा ही डाला है। अब वो टोटली आपके ऊपर है, आप एक टेबलस्पून डालें, डेढ़ टेबलस्पून डालें, दो टेबलस्पून डालें, वो टोटली आपके ऊपर है। आपने जितना चाहिए उसकी इंटेंसिटी आप बढ़ा सकते हैं, क्योंकि आप घर में हैं तो हम हमारे हिसाब से, हमारे टेस्ट के हिसाब से इसे एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये बन गया है बढ़िया सा। अगर आपको ये recipe अच्छी लगी हो तो एक लाइक तो बनता है, लाइक कर दीजिए इस वाले वीडियो को। उससे ज़्यादा अच्छी लगी हो तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर शेयर कीजिएगा। अगर आप recipe बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार recipe के साथ। Until then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।